कभी कभी कोई तांत्रिक भी मुसीबत का कारण बन सकता है। यह कहानी एक ऐसे ही मूर्ख तांत्रिक की है जिसके कारण पूरा गांव मुसीबत में पड़ सकता था। हम आपको कहानी बताएं इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आपके आस पड़ोस में घटती हैं कई खौफनाक घटनाएं जिससे आप होते हैं बेखबर, अनजान। हम आपको उन्हीं घटनाओं से रूबरू करवाते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो के अंत में मेरे प्यारे सब्सक्राइबरों का नाम है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और आप भी कमेंट करें, अगली वीडियो में आपका भी नाम होगा। कहानी इस प्रकार है। जुगला तंत्र मंत्र का काम किया करता था। गांव में सब उसे जुगला ही बुलाते थे, ऐसे उसका सही नाम जुगल था, लेकिन तंत्र मंत्र क्रिया करने के कारण गांव में सब उसे जुगला जुगला बोलते थे। गांव वाले ये बात जरूर जानते थे कि जुगला को तंत्र मंत्र नहीं आता, वह लोगों को सिर्फ ठगने का काम किया करता था। पर कभी-कभी जुगला की कोई बात सच साबित हो जाती थी, जिसके कारण गांव वाले उसे कुछ नहीं कहते थे। कहते थे चलो ये अपना जीवन तो गुजार रहा है। और जुगल यही काम किया करता, वह लोगों को ठगा करता। उसने एक छोटी सी कुटिया बना रखी थी जिसमें लोगों का झाड़ फूंक किया करता। संजोग से एक दिन एक लड़की को कई आदमी जबरदस्ती हाथ पैर बांधकर लेकर आ रहे थे। वह किसी खतरनाक चुड़ैल के बस में थी। इतनी खतरनाक चुड़ैल थी वो कि उस लड़की को काबू करना बहुत मुश्किल हो गया था। हाथ पैर बंधे होने के बावजूद भी वो इतने जोर से झटके मार रही थी कि जो उसे पकड़ रखे थे ऐसा लग रहा था कि वो अभी बहुत दूर जाकर गिरेंगे। बेचारे जिन्होंने उन्हें उसे पकड़ रखा था वो काफी डरे हुए लग रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे उसने कोहराम मचा रखा हो। गांव वाले ने जैसे ही इसे देखा वो समझ गए कि आज जुगला की खैर नहीं, आज जुगला पकड़ा जाएगा। सब लोग तमाशा देखने के लिए जुगला के पास पहुंच गए। जुगला ने जैसे ही देखा उसे भी एहसास हो गया कि आज तो उसका भांडा फूटेगा ही फूटेगा, और पता नहीं ये चुड़ैल अगर उससे छूटी तो पता नहीं उसके साथ क्या करेगी। पर लोगों के सामने वो करे तो करे क्या। उसने उसे कुटिया में रखा, सबको बाहर जाने को कहा।
और चावल के दाने छीटे, गंगाजल छीटा, मंत्र बुदबुदाए, जितने भी झूठ मूठ की प्रक्रियाएं थी सारी कर डाली, लेकिन घंटा कोई फर्क पड़ने वाला था। ये तो झूठ फूस, उसे तो कोई तंत्र आते ही नहीं थे, और चुड़ैल तो हकीकत में उसके शरीर में थी। जिसने भी देखा वो देखकर दंग रह गया। लड़की काबू में ही नहीं थी। जुगला को उठाकर उसने सीधा कुटिया के बाहर पटक डाला और एक अजीब सी भाषा बोल रही थी। गांव वाले उसकी भाषा समझ नहीं पा रहे थे, टेंशन में कि आखिर ये बोल क्या रही है। उसी गांव में एक बंगालन मामा रहती थी। बंगाल मामा ने कहा कि ये बंगाली में बोल रही है, ये कह रही है इसे जाने दो, इसके साथ कुछ मत करो, नहीं तो ये पूरे गांव को तहस नहस कर देगी, सबका जीना हराम कर देगी। गांव वाले परेशान हो गए। उसने गांव वाले सब समझ गए कि जुगला से तो कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि ये तो ठग है, किसी दूसरे तांत्रिक का सहारा लेना पड़ेगा। उसी गांव में एक तांत्रिक बहुत ही सात्विक रहता था। वो बहुत सीधा साधा और ईमानदार था। गांव वाले दौड़ते दौड़ते उसके पास गए और कहे कि आपको तो चलना होगा। तो तांत्रिक उसके पास गया, उसने उस लड़की की परिक्रमा की, मंत्र बुदबुदाए, लड़की शांत हो गई। सब लोग समझ गए, हाँ ये सही तांत्रिक है। दस मिनट के जद्दोजहद के बाद उस तांत्रिक ने उस चुड़ैल पर विजय प्राप्त कर ली। उसके बाल पकड़कर बांध दिया। जो जो पूछना था उसने सब कुछ बताया। बंगालन मामा हिंदी में सबको बताती रही कि ये क्या बोल रही है। लड़की के शरीर से चुड़ैल को निकाल दिया गया और उस तांत्रिक ने उस चुड़ैल को अपने काबू में कर लिया और कहा कि मैं इसे शमशान में जाकर दफना दूंगा, आप लोग निश्चिंत रहे। जुगला ने कसम खाई गांव वालों के सामने कि आज से मैं तंत्र मंत्र के जो ठग के कार्य हूं वो नहीं करूंगा। मैं कान पकड़ता हूं, मैंने जाना कि सही में चुड़ैल भूत प्रेत होते हैं और अगर किसी पर यह काबू कर ले तो इससे इसे बचाना नामुमकिन हो जाता है। मैं तो सोचता था कि यह सिर्फ ठग विद्या है, ठग कर ही अपना काम चला लूंगा, लेकिन मैंने आज हकीकत इसे समझा, जाना, भाई मुझसे अब दोबारा ऐसी गलती नहीं होगी। दोस्तों, कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मैं अपने कुछ सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम लेना चाहूंगा, मैं हर वीडियो में उनका नाम लेता हूं, तो वीडियो को आप अंत तक देखिए और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Anand Raj, Shashank Sahu, Harpal Pawar, real scary story, technical Ashish, Suman Das, Abhishek Kumar, tiger Babu, Pihu Singh, Mamta Singh Mahajan, Shailesh Suman, Anjali Yadav, Gaurav सन समंत पवार, उमेश रतिकांत, कमलेश यादव, मोहन अहीर, सुजीत गोपाल महतो, संजू गुप्ता, शुभम अभिषेक जायसवाल, सतनाम गोत्र, राजेंद्र शिंदे, सैयद काजिर नाजमी, पवन कुमार मेहरा, आर के तपस, राहुल महतो, शाश्वत पांडे, सैयद सोनू, मेघना चौकसी, शिवराज गुज्जर, कृष्णा जायसवाल, प्रीतम यादव, फनी कुमार वर्मा, सुनील सहनी, सुजीत गोपाल मोहित मोहंते। ये मेरे प्यारे सब्सक्राइबर है जो मेरे हर वीडियो पे कमेंट करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप भी कमेंट करें ताकि अगली वीडियो में आपका भी नाम हो, और नाम आप कमेंट में जरूर लिखें। नाम नहीं लिखते हैं इसकी वजह से मैं चैनल पे ही जो आपका नाम होता है उसे ही हम इस चैनल में बताते हैं, लेकिन आप अपना नाम लिखें ताकि हमें बोलने में सुविधा हो। तब तक के लिए आज्ञा।